नमस्कार दोस्तों, झारखंड मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। रांची समेत झारखंड के विभिन्न इलाकों पर बरसाती मौसम, तेज हवाएं चलने और अगले एक से तीन घंटे में आंधी, बरसात और वज्रपात की संभावना जताई जा रही है। तो कैसा रहेगा पूरे झारखंड का मौसम, कौन से जिले में मौसम में परिवर्तन होगा, एकदम सही जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। अगर आप भी लोहरदगा, लातेहार, कोडरमा, खूंटी, जामताड़ा, हजारीबाग, गुमला, गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, धनबाद, देवघर, बोकारो, चतरा, सिमडेगा, खरसावां, सरायकेला, साहिबगंज, रांची, रामगढ़, पलामू, पाकुड़ समेत किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी झारखंड में कहीं पर भी रहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप झारखंड के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों, मौसम विभाग की माने तो झारखंड में मौसम में परिवर्तन देखने को मिल रहा है। लगातार उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बदलाव है। झारखंड के कई जिलों के लिए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया गया है। अगले एक से तीन घंटे में यहाँ पर कुछ इलाकों पर वज्रपात होने की आशंका है और मौसम विभाग की माने तो साथ में बरसात भी हो सकती है। रांची मौसम विभाग की तरफ से यह तत्कालीन जानकारी जो है अलर्ट के द्वारा दी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक इन जिलों में अगले एक से तीन घंटे में हल्की से मध्यम दर्जे की और मेघ गर्जना के साथ वज्रपात होने की आशंका है और बरसात होने की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के मुताबिक खूंटी, गुमला, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा जिले के कुछ भागों पर इसका असर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर जो है कई जगहों पर पेड़ के नीचे खड़ा नहीं रहने और बिजली के खंभों से दूर रहे और किसान खेतों में नहीं जाए। जितना हो सके दोस्तों अपने और अपनों का ख्याल रखें, क्योंकि काफी ज्यादा जगहों पर बरसाती मौसम देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोपहर वक्त ऐसा महसूस होता है कि सूरज दोस्तों आग उगल रहा है, लेकिन धीरे धीरे अब दोस्तों रात भी मिलती नजर आ रही है। भले ही तापमान चालीस के आसपास है, डाल्टनगंज में तो चवालीस के करीब तापमान है, लेकिन बहुत ही जल्द आपको रात भी मिलेगी। इस बार दोस्तों मानसून जो है यहाँ पर केरला में जो है एक तारीख यानी एक जून को मानसून दस्तक देता है, लेकिन इस बार चार दिन लेट होगा, जो कि दोस्तों हमें इसका असर झारखंड पर भी देखने को मिलेगा। आमतौर पर मानसून हर साल बारह से लेकर चौदह जून के बीच में दस्तक देता है, लेकिन इस बार जो है छह दिन देरी के साथ इकतीस जून को जो है यहाँ पर प्रवेश करने की पूरी जानकारी जो है सामने आ रही है झारखंड मौसम विभाग के द्वारा। वही दोस्तों जमशेदपुर का अधिकतम तापमान बयालीस पॉइंट आठ और यहाँ पर मेदिनी नगर में दोस्तों तापमान बयालीस पॉइंट पांच के करीब जाया गया है, जो कि काफी गर्माहट के साथ रिकॉर्ड किया जा रहा है। मौसम विशेषज्ञों की माने तो विभिन्न इलाकों पर भारी गर्मी के कारण लोगों को काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है और चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी हमें यहाँ पर बदलाव देखने को मिलेगा। कहां पर कितना रहा तापमान, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि पिछले दो दिन के दौरान मौसम में गर्माहट रही, जिसमें चौबीस घंटों के दौरान अधिकतम तापमान बोकारो का इकतालीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस, देवघर में सैंतीस पॉइंट नौ, गढ़वा में बयालीस पॉइंट एक, गिरिडीह में उनचालीस पॉइंट एक, गोड्डा में चौंतीस पॉइंट दो, गुमला में चालीस पॉइंट चार, हजारीबाग में उनचालीस डिग्री, खूंटी में चालीस पॉइंट सात, लातेहार में उनचालीस पॉइंट सात और लोहरदगा में उनचालीस पॉइंट चार और यहाँ पर रामगढ़ में इकतालीस पॉइंट छह, साहिबगंज में बत्तीस पॉइंट आठ, सिमडेगा में चालीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस, पश्चिमी सिंहभूम में बयालीस पॉइंट दो और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जमशेदपुर में बयालीस पॉइंट पांच और डाल्टनगंज में बयालीस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस तापमान नापा गया। मौसम विभाग की मिली ताजा जानकारी के मुताबिक झारखंड में दोस्तों मानसून थोड़ी देरी से आएगा और दोस्तों अगले दो से तीन दिनों के दौरान हमें मौसम में परिवर्तन है। अगले चौबीस घंटों के दौरान भीषण गर्मी पड़ने के आसार और अगले चौबीस हिस्सों के दौरान कई जगहों पर दोस्तों बरसाती मौसम भी जो है अगले चौबीस घंटों के दौरान देखने को मिलेगा।
अगले 24 घंटों के दौरान दोस्तों मौसम में परिवर्तन है। 24 घंटों से लेकर पांच दिनों तक राजधानी रांची समेत अधिक इलाकों पर दोस्तों जो है गरज चमक के साथ बादल छाए रहेंगे। गर्म लहरें जो है कई जगहों पर झुलसा रही है। इसी बीच दोस्तों जो है मौसम विभाग ने बरसात की भी संभावना जताई है। भले दोस्तों गर्मी पड़ रही है लेकिन मौसम में बदलाव आया है और कई जगहों पर तो अब भी दोस्तों चालीस के ऊपर तापमान है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि पलामू और कोला में तो दोस्तों भारी से भारी गर्माहट भी देखने को मिली। झारखंड में इन दिनों भीषण गर्मी है और अगले चौबीस घंटों के दौरान कई इलाकों पर तेज हवाएं चल सकती है, साथ ही हल्की बरसात होगी, लेकिन इससे भी लोगों को गर्मी से राहत मिलने के आसार नहीं है। अगले पांच दिनों के दौरान संताल और रांची समेत झारखंड के मध्य और दक्षिणी हिस्से में बादल छाए रह सकते हैं और संताल परगना को छोड़ दे तो बाकी राज्य के बाकी इलाकों में अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी नापी गई है। मौसम विभाग की माने तो विभिन्न इलाकों पर गर्माहट है, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाएं चलने, मौसम में बदलाव और मौसम में और भी ज्यादा परिवर्तन होते हुए हमें अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों अब एक एक जिले की बात करें तो पूरे लोहरदगा में तेईस, चौबीस, पच्चीस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, बूंदाबूंदी का संभावना तो बहुत कम है, लेकिन दोस्तों गर्मी से राहत जरूर मिली है और यहाँ पर दोस्तों जो है चालीस के आसपास तापमान आ चुका है, जो कि लोहरदगा में आपको पता होगा कि स्टार्टिंग में तैंतालीस के करीब था मई के दूसरे सप्ताह के दौरान। वहीं लातेहार में पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। सात दिन गर्मी का प्रकोप, बादल छाए रहेंगे, तेज हवाएं चलेगी, मौसम में परिवर्तन लगातार उतार चढ़ाव जारी और बदलाव आने के संकेत है। कोडरमा में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन गर्मी का प्रकोप, बादल छाएंगे, विभिन्न इलाकों पर भारी गर्मी पड़ेगी और बुधवार गुरुवार को हल्की बूंदाबांदी और मौसम में हलचल देखने को मिल सकती है। खूंटी की बात करें तो चौबीस, पच्चीस, छब्बीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, भारी गर्मी का प्रकोप है, बादल छाए रहेंगे, तेज हवाएं चलेगी, मौसम में परिवर्तन और लगातार उतार चढ़ाव जारी रहेगा। जामताड़ा में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान है। तापमान में जो है काफी ज्यादा जगहों पर बढ़ोतरी हुई है, बयालीस के करीब तापमान जाने से गर्मी का प्रकोप है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों मंगलवार से बूंदाबूंदी के संकेत जताए जा रहे हैं। आप स्क्रीन पर खुद ही देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मंगलवार से अचानक मौसम बदल जाएगा और यहाँ पर चालीस के नीचे तापमान आने के साथ ही बरसाती मौसम देखने को मिलेगा। हजारीबाग में चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस रात के समय तो दिन में चालीस के आसपास तापमान है, चार से पांच दिन बादल छाएंगे, उसके बाद हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में परिवर्तन लगातार उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बदलाव होगा। गुमला की बात करें तो चौबीस, पच्चीस, छब्बीस रात के समय तो दिन में छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, गर्मी का प्रकोप है, लगातार उतार चढ़ाव जारी, मौसम में बदलाव और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होते हुए नजर आ सकता है। वहीं दोस्तों गोड्डा की बात करें तो छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन बादल और हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में परिवर्तन लगातार उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव आने के संकेत जताए जा रहे हैं। मौसम में कई जगहों पर ठंडक भी देखने को मिल सकती है तीन से चार दिन के बाद। गिरिडीह की बात करें तो गिरिडीह में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन बादल और दो दिन भारी गर्मी पड़ेगी, फिर बादल छाएंगे, मौसम में हलचल होगी और चार दिन के बाद हल्की बूंदाबूंदी होगी, मौसम में परिवर्तन होगा और तेज हवाओं के साथ बदलाव आ सकता है। गढ़वा की बात करें तो छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा, चौवालीस तक तापमान जा सकता है, भारी गर्मी का प्रकोप है, बादल छाए रहेंगे, मौसम में हलचल, तेज हवाएं चलेगी, उतार चढ़ाव जारी और कुछ कुछ इलाकों पर भारी से भारी गर्माहट भी देखने को मिल सकती है। पूर्वी सिंहभूम में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन तक भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में हलचल और चार दिन के बाद हल्की बूंदाबूंदी वो हो सकती है। तब तक दोस्तों भारी गर्मी के कारण आपको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है और मौसम में बदलाव आने के संकेत है। दुमका में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। तीन दिन बादल छाएंगे, भारी गर्मी का प्रकोप है, मौसम में परिवर्तन लगातार उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाएं चलेगी और मंगलवार बुधवार से हल्की बूंदाबूंदी और मौसम में ठंडक आने के संकेत है। धनबाद में सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। तीन दिन बादल छाएंगे, मौसम में हलचल होगी और मंगलवार बुधवार से हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव आने के संकेत है। देवघर में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल छाएंगे, गर्मी का प्रकोप है, उसके बाद हल्की बूंदाबूंदी होगी, मौसम में परिवर्तन, तेज हवाएं चलेगी और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। बोकारो में सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस रात के समय तो दिन में चालीस, बयालीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल छाएंगे, भारी गर्मी का प्रकोप है, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और चार दिन के बाद हल्की बूंदाबूंदी के संकेत है। चतरा में पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस रात के समय तो दिन में इकतालीस, बयालीस के करीब तापमान रहेगा। छह से सात दिन भारी गर्मी का प्रकोप है, बादल छाएंगे, तेज हवाएं चलेगी, मौसम में परिवर्तन और उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। सिमडेगा की बात करें तो छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, भारी गर्मी का प्रकोप है, लगातार उतार चढ़ाव जारी, मौसम में परिवर्तन, तेज हवाएं चलने और उतार चढ़ाव जारी रहने और बदलाव आने के संकेत जताए जा रहे हैं। खरसावां की बात करें तो खरसावां में सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस, बयालीस डिग्री तापमान रहेगा। पांच दिन बादल छाएंगे, भारी गर्मी का प्रकोप है, तेज हवाएं चलेगी, मौसम में बदलाव और गर्मी का कारण जो है काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। सरायकेला में सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल छाए रहेंगे, गर्मी का प्रकोप रहेगा। रात के समय सत्ताईस, अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल, उसके बाद जो हल्की बूंदाबूंदी भी होगी, मौसम में परिवर्तन होगा और तेज हवाओं के साथ बदलाव होगा। साहिबगंज की बात करें तो सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन के समय छत्तीस, सैंतीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल छाए रहेंगे, मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ बादलों की वजह बनी रहेगी और चार दिन के बाद हल्की बूंदाबूंदी के संकेत और मौसम में हलचल भी देखने को मिल सकती है। रांची की बात करें तो रांची में चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस रात के समय तो दिन में छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल, फिर हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव आने के संकेत है। रामगढ़ की बात करें तो रामगढ़ में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय तो दिन में चालीस, इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन बादल छाए रहेंगे, तेज हवाएं चलेगी, मौसम में परिवर्तन, कुछ जगहों पर गर्माहट तो कई जगहों पर मौसम में परिवर्तन होते हुए नजर आएगा और उतार चढ़ाव जारी रहेगा और कई कई जगहों पर भारी से भारी गर्माहट देखने को मिल सकती है। पलामू में पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस रात के समय तो दिन में चालीस, बयालीस के करीब तापमान रहेगा, चवालीस तक तापमान जाएगा, भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा, लगातार उतार चढ़ाव जारी और मौसम में परिवर्तन होगा। पाकुड़ में सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में चालीस के करीब तापमान रहेगा, सैंतीस, चालीस, बादल छाएंगे चार दिन, उसके बाद हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव आते हुए नजर आएगा। कुछ कुछ इलाकों पर दोस्तों और भी ज्यादा परिवर्तन होते हुए नजर आ सकता है, तो कई जगहों पर तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव के संकेत जताए जा रहे हैं। तो ये था पूरे झारखंड का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।